Hey guys, welcome back to the ये are YouTube channel. और आपने यूट्यूब पर कई सारे मिस्टीरियस कहानियां सुना होगा, भले ही उन कहानियों में सच्चाई जीरो परसेंट हो, पर देखने में हंड्रेड परसेंट मजा आता है। खैर, उन यूट्यूबर्स का काम ही है फेक स्टोरी को मसालेदार बना के लोगों के सामने पेश करना, ताकि वो ढेर सारे पैसे छाप सके। और मेरा काम है उन मिस्ट्रीज को सॉल्व करना, जैसा कि एम एस थ्री के साथ हमने किया था, क्योंकि ये आर साइंटिफिक फैक्ट्स पर बातें करता है। मिस्ट्री नाम का कोई शब्द ही हमारे डिक्शनरी में नहीं है। आज की इस वीडियो में हम flight nine one four के बारे में बात करेंगे, जिसने उन्नीस सौ पचपन में उड़ान भरा था और उन्नीस सौ बानवे में, यानी कि पूरे सैंतीस साल बाद ये लैंड हुआ था। इस कहानी की शुरुआत होती है न्यूयॉर्क के एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट से, जहां से एक charter plane D C four संतावन यात्रियों को लेकर उड़ान भरता है। ये प्लेन मियामी की तरफ जा रहा होता है, पर अफसोस ये प्लेन मियामी कभी पहुंच ही नहीं पाता। प्लेन आधे रास्ते में ही गायब हो जाता है और इसका कोई भी सबूत नहीं मिलता है। बारह जुलाई उन्नीस सौ पचपन जब ये प्लेन गायब हो गया था, इस घटना के सैंतीस साल बाद यानी कि उन्नीस सौ बानवे को कारकस एयरपोर्ट के एयर ट्रैफिक कंट्रोलर से एक अज्ञात प्लेन संपर्क करता है। ए टी सी प्लेन के पायलट से उसका परिचय मांगता है। जवाब में पायलट बोलता है कि ये D C four flight nine one four है, हम कहाँ पर हैं। ए टी सी को इस पायलट के बात पर यकीन नहीं होता, क्योंकि पायलट जिस प्लेन का नाम ले रहा था वो सैंतीस साल पहले गायब हो चुका था। फाइनली इस प्लेन को एयरपोर्ट में लैंड करने की परमिशन मिल जाता है। ग्राउंड का क्रू मेंबर प्लेन के नज़दीक जाता है और बताता है कि ये उन्नीस सौ बानवे है और ये कारकस वेनेजुला एयरपोर्ट है। flight nine one four के पायलट को ये सब बहुत ही अजीब लग रहा था और उन्नीस सौ बानवे के मॉडल प्लेन्स को देखकर पायलट इतना घबरा जाता है कि वो ग्राउंड क्रू को सामने आने से रोक देता है और कहता है कि हम यहाँ से जा रहे हैं। पायलट के पास एक फाइल था जिसे हिलाते हुए ग्राउंड क्रू को अलविदा कहता है। इसी दौरान उसके फाइल से एक पेपर नीचे गिर जाता है, जो कि सन उन्नीस सौ पचपन का एक कैलेंडर था, और प्लेन फिर से टेक ऑफ करके हवा में गायब हो जाता है। ग्राउंड क्रू इस घटना का आई विटनेस था और ए टी सी से बात किया हुआ recording, जिसे आज तक गवर्नमेंट के हिरासत में सुरक्षित रखा गया है। ये कहानी यहीं पर खत्म होती है और यहीं से शुरू होता है हमारा case study.
दोस्तों, अगर प्लेन सैंतीस साल बाद सही सलामत लैंड होता है तो ऐसा सिर्फ एक ही कारण से संभव हो सकता है और वो है टाइम ट्रेवल। बात करें अगर टाइम ट्रेवल की तो टाइम ट्रेवल दो तरीकों से किया जा सकता है। फर्स्ट है ब्लैक होल के ग्रेविटेशनल फील्ड के नज़दीक जाकर और सेकंड है अराउंड लाइट के स्पीड से ट्रेवल करके। अब क्योंकि पृथ्वी पर एक ब्लैक होल का होना संभव नहीं है, इसीलिए हम सेकेंड ऑप्शन पर बात करेंगे। flight nine one four दो इंजन का प्रोपेलर वाला प्लेन था, यानी कि ये जेट इंजन वाले प्लेन्स जैसे कि बोइंग सेवन थ्री सेवन से भी कम थ्रस्ट प्रोड्यूस करेगा, यानी कि ये प्लेन कभी भी इतने स्पीड को गेन नहीं कर पाएगा कि वो टाइम ट्रेवल कर सके। आपके जानकारी के लिए बता दूं, जब भी कोई ऑब्जेक्ट लगभग लाइट के स्पीड से ट्रेवल करने लगता है तो उस ऑब्जेक्ट के लिए समय धीमा हो जाता है और इस तरह से वो ऑब्जेक्ट टाइम ट्रेवल करके समय में आगे जा सकता है। पर flight nine one four के साथ हुई ये घटना किसी भी तरह से टाइम ट्रेवल को इंडिकेट नहीं करता है। तो आखिर सच्चाई क्या है, इसे जानने के लिए हमें पायलट के द्वारा छोड़े गए उस कैलेंडर को जांच करना पड़ेगा। ये कैलेंडर उन्नीस सौ पचपन का था, पर सवाल ये नहीं था कि ग्राउंड क्रू को जो कैलेंडर मिला वो उन्नीस सौ पचपन का है, बल्कि सवाल ये था कि पायलट के पास कैलेंडर कैसे आया, पायलट के पास वो कैलेंडर क्यों था, क्या पायलट को दिन या तारीख याद नहीं रहता था? और आखिर में सवाल ये भी आता है कि वो कौन सा फाइल था जिसमें से वो कैलेंडर गिरा था। इन सारे सवालों का जवाब पाने के लिए हमें बीस साल पीछे जाना पड़ेगा। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतीस बी टू नाइन नाइन नाम का एक प्लेन टेक ऑफ के दौरान ही क्रैश हो जाता है। इन्वेस्टिगेशन के बाद ये पता चलता है कि पायलट flight कंट्रोल सरफेस को अनलॉक या रिमूव नहीं कर पाता है। Flight कंट्रोल सरफेस बेसिकली उन कंट्रोल्स को कहा जाता है जिसकी वजह से प्लेन डायरेक्शन और एल्टीट्यूड को मेंटेन कर पाता है। और उस जमाने में प्लेन्स के सारे कंट्रोल्स को एक सीक्वेंस में याद रख के प्लेन को कंट्रोल करना पड़ता था। बी टू नाइन नाइन के पायलट को ये कंट्रोल्स याद नहीं रहा और प्लेन क्रैश हो गया। इस घटना के बाद हर एक प्लेन में एक चेकलिस्ट का होना जरूरी घोषित कर दिया गया। इस चेकलिस्ट में हर वो चीज़ लिखा होता है जो पायलट को प्लेन उड़ाते वक्त काम आता है। बात करें flight nine one four की, तो उसके हाथ में एक चेकलिस्ट होना चाहिए था या उससे जुड़ा पेपर्स होना चाहिए था जो flight के दौरान काम आए। उसके हाथ में कोई कैलेंडर तो बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। पायलट के पास एक कैलेंडर का मिलना बिल्कुल ही मीनिंगलेस है। और चलो एक पल के लिए मान भी लेते हैं कि पायलट को एक कैलेंडर भी दिया गया होगा, लेकिन ऐसा कैलेंडर क्यों दिया जाएगा जिसका flight से कोई भी लेना देना नहीं है? अगर आप इस कैलेंडर को ध्यान से देखोगे तो आपको बिर्च ब्रोज कंपनी का एक लोगो मिलेगा। दरअसल ये सिर्फ एक बस का नाम है जो कि उन्नीस सौ पचास के ज़माने में चला करता था और इस बस का plane से कोई भी लेना देना नहीं था। तो फिर ये कैलेंडर उस पायलट के पास कैसे आया? इन सारे सवालों का जवाब हमें तब मिलेगा जब हम स्टार्टिंग से इसकी छानबीन करेंगे जब ये गायब हो गया था। बात करें एविएशन फील्ड की तो आज तक जितने भी plane क्रैश हुआ है या plane मिसिंग हुआ है तो उसका रिकॉर्ड रखा जाता है और इस रिकॉर्ड के लिस्ट को आप विकिपीडिया और एविएशन के दूसरे ऑफिशियल वेबसाइट्स में भी देख सकते हैं। जब मैंने बारह जुलाई उन्नीस सौ पचपन को हुए मिसिंग प्लेन्स का लिस्ट निकाला तो पता चला कि कोई भी plane इस तारीख को मिसिंग नहीं हुआ था और ना ही flight nine one four नाम का कोई plane न्यूयॉर्क से टेक ऑफ किया था। न्यूयॉर्क में तो क्या पूरी दुनिया के एयरपोर्ट में से किसी भी एयरपोर्ट में बाईस जुलाई उन्नीस सौ पचपन को flight nine one four उड़ान नहीं भरा था। जब कभी भी इतनी बड़ी घटना होती है तो इसकी खबर आग की तरह फैल जाती है। न्यूज़पेपर में बड़े-बड़े अक्षरों में ऐसे न्यूज़ को पब्लिश किया जाता है। पर घटना के एक दिन बाद यानी कि तेरह जुलाई उन्नीस सौ पचपन को न्यूज़पेपर में flight nine one four के बारे में कोई भी खबर नहीं छपा था। अब flight nine one four के अस्तित्व पर ही सवाल खड़ा होने लगा, क्या इस नाम का कोई plane है भी या नहीं? इसे जानने के लिए हमें दुनिया में अब तक बनाए गए सारे प्लेन्स का लिस्ट निकाला, पर flight nine one four का कहीं भी नामो निशान नहीं था। अगर आप इस plane को गूगल में सर्च करते हैं तो किसी भी ऑफिशियल साइट में इसका कोई भी जिक्र नहीं मिलेगा, जबकि इसके साथ हुई ये घटना दुनिया की सबसे मिस्टीरियस घटना है। इसे तो फ्रंट लिस्ट में होना चाहिए था, पर अफसोस हमें ऐसा कुछ भी नहीं मिला। बेसिकली एयरलाइन कंपनीज प्लेन्स को खरीद के उनका नामांकन करता है। For example Malaysian airline M H three seven zero को बोइंग कंपनी ने बनाया है, जिसका मॉडल बोइंग ट्रिपल सेवन है, पर flight nine one four को किसी भी कंपनी ने नहीं बनाया था। ये सिर्फ और सिर्फ एक मनगढ़ंत कहानी है और कुछ भी नहीं। और रही बात वो सारे सबूत की, वो कैलेंडर, वो ए टी सी से हुई बातचीत का recording जिसे आज तक गवर्नमेंट ने संभाल के रखा है, तो मैं आपको बता दूं, इन सारे सबूत को एयर क्रैश इन्वेस्टिगेटर्स को दिया जाता है, ना कि गवर्नमेंट को। ये सबूत म्यूजियम का शोभा बढ़ाने के लिए नहीं होता है, बल्कि घटना की छानबीन करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है।
दोस्तों, सच तो ये है कि ऐसा कोई सबूत ही नहीं था और ना ही ऐसा कोई घटना उन्नीस सौ पचपन में हुआ था। इस न्यूज़ को थोड़ी सी और गहराई में छानबीन करने के बाद ये पता चला कि इसे एक न्यूज़पेपर ने सबसे पहले पब्लिश किया था, जिसमें कि उस आई विटनेस का भी फोटो था जिसने उस पायलट से बात किया था। पर न्यूज़पेपर में छपा ये खबर वायरल नहीं हुआ। इसके बाद कुछ सालों बाद इस खबर को दोबारा छापा गया और इस बार आई विटनेस के फोटो को भी बदल दिया गया। और इसके बाद और भी न्यूज़पेपर्स वालों ने इस स्टोरी को छापना शुरू कर दिया और फिर ये फेक स्टोरी आग की तरह वायरल हो गया और इसका पूरा सच अब आपके सामने है। तो इस वीडियो में अभी तक के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, बुरा लगा तो डिसलाइक कर देना और दोनों ही केस में इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि इस चैनल में सीखने के लिए बहुत कुछ है। तो मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।